नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है। ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं और लगातार देखा जा रहा है कि ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य का रुख कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी की तरफ हो सकता है, ये बड़ा कयास लगाया जा रहा है। क्योंकि आपको याद होगा कि akhilesh yadav ने साफ तौर पर 100 विधायकों को लेकर यहां पर केशव प्रसाद मौर्य को ऑफर दिया था कि आप 100 विधायक लेकर आइए और यहां पर सीएम बन जाइए। इसी को लेकर लगातार चर्चाओं का विषय उत्तर प्रदेश में ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य बने हुए हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि गर्भ में पल रहे शिशु की लिंग की जांच करने वाले अल्ट्रासाउंड सेंटर पर शिकंजा कसा जाए, क्योंकि लगातार देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में अभी भी स्वास्थ्य व्यवस्थाएं ठीक नहीं हैं और इसको लेकर akhilesh yadav लगातार ट्वीट भी करते रहते हैं। तो यहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पर जो है ब्रजेश पाठक ने सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि गर्भ में पल रहे शिशु का अभी भी अल्ट्रासाउंड किया जाता है कि पेट में लड़का है या लड़की, इस तरीके की जो जांच होती है उनको बंद किया जाए, यानी कि अल्ट्रासाउंड सेंटर पर लगातार यहां पर शिकंजा कसते हुए ब्रजेश पाठक नजर आए हैं। मुखबिर योजना प्रभारी जो है तरीके से लागू नहीं हो पा रही है, अधिकारी इसे गंभीरता से लें ताकि गर्भ में पल रहे शिशु के लिंग का पता लगाने वाले अल्ट्रासाउंड सेंटर व जो संचालक हैं उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जा सके। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने प्रदेश की सभी पचहत्तर जिलों के सीएमओ को ये निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने कहा है कि लिंग की जांच करने वाले सेंटरों का पता बताने वाले लोगों को मुखबिर योजना का लाभ दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि national health मिशन के तहत मुखबिर योजना के लिए पर्याप्त बजट जारी किया गया है, प्रदेश में इसे प्रभावी तरीके से लागू किया जाए। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी इसमें किसी भी तरह की लापरवाही ना बरतें, क्योंकि लगातार लापरवाही देखी जा रही है, अब ये स्वीकार नहीं किया जाएगा। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाना चाहिए। यहाँ पर गर्भस्थ शिशु के लिंग की पहचान करना अपराध है, ऐसा करने वालों के खिलाफ ठोस कार्रवाई की जाए। मुखबिरों को पचास हजार रुपये से लेकर साठ हजार रुपये तक का पुरस्कार तक प्रावधान किया गया है कि अगर जो इस तरीके की खबर बताएगा, यहाँ पर बताएगा कि ऐसा कौन जो है अपराध कर रहा है, उसको जो है पुरस्कार दिया जाएगा। उसकी जो राशि रखी गई है वो चालीस से साठ हजार रुपये तक रखी गई है। निरीक्षण के समय यदि नियमों की अनदेखी मिलती है तो ऐसी दशा में केंद्र की सभी अल्ट्रासाउंड व गर्भधारण पूर्व अथवा प्रसव पूर्व लिंग की पहचान करने वाली सभी मशीनों को सील व सबूतों के रूप में जब्त कर लिया जाएगा। यानी कि देखा जाए तो ब्रजेश पाठक का एक बार फिर गुस्सा फूटा है और ये गुस्सा कहीं ना कहीं खुद की सरकार के खिलाफ पूछा है, क्योंकि सवाल पूछा गया है कि आखिर इस तरीके के अपराध उत्तर प्रदेश के अंदर क्यों बढ़ रहे हैं। आपने कल एक तस्वीर भी देखी होगी जिस तस्वीर में केशव प्रसाद मौर्य और यहाँ पर ब्रजेश पाठक दोनों एक ही प्लेन में नजर आए, एक अलग प्रकार का जो प्लान था उसमें नजर आए थे, जिसमें समाजवादी पार्टी के तमाम नेताओं ने जो है प्रश्न भी खड़े किए थे। लेकिन देखना ये होगा कि जब ब्रजेश पाठक ने कहीं ना कहीं खुद की सरकार पर यह सवाल खड़ा किया है तो योगी आदित्यनाथ क्या इस पर कदम उठाएंगे और आने वाले वक्त में akhilesh yadav क्या बयान देंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।